आंगनवाड़ी में धूम।
अस्सलामुअलैकुम। हम हफ्ते के तीन दिन आंगनवाड़ी में छोटे ग्रुप में बच्चों के साथ सरगर्मियाँ करेंगे। पीर, बुध और जुम्मा के दिन 45 मिनट की सरगर्मियाँ होंगी, जिसमें हाज़िरी, नज़रसानी या दोहराना, बच्चों के गाने कहानी, अदद हुर्फ पढ़ना और होमवर्क होगा। अब हम बच्चों के साथ हफ्ते में तीन दिन कौन कौन सी सरगर्मियाँ करने वाले हैं, इसके बारे में जानेंगे। आइए जानते हैं पीर के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियों के बारे में।
हाजिरी। बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर यस मैम बोलने के लिए मालूमात दें। अब बच्चों को छलांग लगाने की सरगर्मी करवाएं। इसके बाद जुम्मा को हमने कौन सी सरगर्मियां की थी और सनीचर के दिन माँ ने हमें कौन सी कहानी सुनाई थी, इसके बारे में बच्चों से पूछें और बातचीत करें। अब बच्चों को अपनी एक अच्छी और एक खराब आदत बताने के लिए कहें। इसके बाद एक मोटा हाथी बच्चों के इस गाने को बच्चों को करवाएं। इसके बाद दस्तयाब चीजों की गिनती करना सिखाएं। इसके बाद अदद पढ़ने की सरगर्मी करवाएं। आखिर में बच्चों का होमवर्क चेक करें।
बुध के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियाँ।
हाजिरी। बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर प्रेजेंट मैम बोलने के लिए मालूमात दें। अब बच्चों को अपनी जगह पर कूदने की सरगर्मी करवाएं। इसके बाद पीर को हमने कौन सी सरगर्मियां की थी, इसके बारे में बच्चों से पूछें और बातचीत करें। इसके बाद सभी बच्चों को एक कतार में खड़ा कर दें। स्लेट या तख्ते स्याह पर सब्जी की तस्वीर बनाएं, जैसे गाजर। बच्चों को तस्वीर दिखाए बगैर उनसे कहें, मैंने यहाँ पर एक सब्जी की तस्वीर बनाई है, अब बारी बारी यहाँ आकर ये कौन सी सब्जी की तस्वीर है अंदाजा लगाकर आपको बताना है। जो बच्चा सही अंदाजा लगाए उसके लिए तालियां बजाएं। ऐसे ही फल, फूल, परिंदे, जानवर, रंग, अदद, हुरूफ के साथ ये खेल खेलें। इसके बाद बच्चों को आलू मालू कालू की कहानी सुनाएं। कहानी कैसी लगी? कहानी पर मुबनी आसान और मुश्किल सवालात भी बच्चों से पूछें। अब बच्चों को कहानी पर मुबनी तस्वीर बनाने के लिए कहें। जरूरत पड़ने पर बच्चों की मदद करें। इसके बाद बच्चों को हुरूफ पढ़ने की सरगर्मी करवाएं। आखिर में आलू की तस्वीर बनाकर लाने का होमवर्क दें।
जुमा के रोज़ की जाने वाली सरगर्मियाँ।
हाजिरी। बच्चों का नाम पुकारे जाने पर अपनी जगह पर खड़े होकर गुड मॉर्निंग मैम बोलने के लिए मालूमात दें। इसके बाद बच्चों को कपड़े धोने की अदाकारी करवाएं। अब बुध को हमने कौन सी सरगर्मियां की थी, इसके बारे में बच्चों से पूछें और बातचीत करें। इसके बाद आवाज का खेल करवाएं, जैसे बच्चों को आंखें बंद करने के लिए कहें। अब आसपास की आवाजें सुनने के लिए कहें। आंखें खोलने के बाद किसने किसकी आवाज सुनी बारी बारी से बताने के लिए कहें। अब हम बाग के फूल हैं, बच्चों के इस गाने को बच्चों को करवाएं। इसके बाद हवाई चक्री बनाना सिखाएं। इसके बाद बच्चों को अदद पढ़ने की सरगर्मी करवाएं। आखिर में बच्चों का होमवर्क चेक करें।
बच्चों के साथ की गई सरगर्मियों के तजुर्बात हमें ज़रूर बताएं। शुक्रिया।